नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, हाउस कंस्ट्रक्शन में क्रैक्स आना बहुत ही कॉमन मिस्टेक है। मतलब कि घर बनने के लगभग लगभग एक महीने बाद, डेढ़ महीने बाद, और जिस साइड पे अभी मैं हूँ यहाँ तो घर की ढलाई भी नहीं हुई है और क्रैक्स दिखने स्टार्ट हो गए हैं। तो आखिरकार दोस्तों क्या कारण है कि ये क्रैक्स आने लगते हैं, ये क्रैक्स कहाँ कहाँ पे आपको दिख सकते हैं, टेक्नोलॉजी में क्या दिक्कत आ सकती है, क्या टेक्निक हमारा गलती रहता है, या फिर मिस्त्री या फिर लेबर से कहाँ पे लापरवाही होती है जिसके वजह से हमारे घर में जो है वह क्रैक्स आते हैं, पूरी जानकारी आपको इस छोटे से वीडियो में मिलने वाली है। सबसे पहले टेक्नोलॉजी का ही बात करेंगे। दोस्तों, अभी जो है वो हाई राइज बिल्डिंग जो बन रहे हैं उसमें क्या होता है कि पहले जो है वो कॉलम की कास्टिंग होती है और उसके बाद दोस्तों क्या किया जाता है कि ब्रिक वर्क किया जाता है, मतलब कि ईंट से उसका पर्दा किया जाता है। दोस्तों, इस टेक्निक में सबसे ज़्यादा जो है वो पहले जिसमें ढलाई होता है बाद में ईंट की जुराई होती है, उस टेक्नोलॉजी में दोस्तों ज़्यादा चांसेस रहते हैं कि जो ईंट और जहाँ पे हमारा कॉलम जो है वो मिलता है वहाँ पे क्रैक्स आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। दोस्तों, अब जैसे देख रहे हैं ये कॉलम जो है वो बिल्कुल चिकना है और इसमें चिपिंग वगैरह नहीं किया गया है। तो जब प्लास्टर होगा दोस्तों, प्लास्टर में भी क्रैक्स वगैरह और प्लास्टर उखड़ने का जो समस्या है वो इसमें बिल्कुल आने के चांसेस है। तो इस चीज़ का आप ध्यान देंगे। अब बात कर लेते हैं कि पहले ढलाई कर ले या फिर पहले जुराई कर ले। दोस्तों, रेसिडेंशियल भवन अगर बना रहे हैं, जैसे कि ये देखिए पहले वाला केस आप देख रहे थे जहाँ पे पहले ढलाई किया गया था बाद में जुराई किया गया था। अब इस केस में आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जो है वो पहले जुराई किया गया है बाद में ढलाई किया गया है। और फ़ायदा आपको साफ तौर पे नज़र आएगा कि फ़ायदा ये नज़र आएगा दोस्तों कि आपके ईंट में जो ब्रिक वर्क है दोस्तों, जहाँ जहाँ पे जगह मिलेगा हमारा कंक्रीट जो है वो जा करके उसको पकड़ लेगा। आप देख सकते हैं। और पहले जो हमारा कॉलम कास्टिंग होता है उसमें बिल्कुल सीधा निकलता है दोस्तों, एक लाइन हो जाएगा और वही लाइन बाद में दोस्तों क्रैक का रूप ले लेता है। लेकिन जब पहले जुराई करते हैं और बाद में ढलाई करते हैं दोस्तों, तो इस तरह से वो ईंट को अच्छी तरीके से पकड़ लेता है और वहाँ पे हमारे क्रैक्स आने के चांसेस जो है वो ना के बराबर हो जाते हैं और ये जोर बहुत ही मजबूत हो जाती है। अब बात कर लेते हैं जो मिस्त्री रहते हैं, लेबर रहते हैं, उनके लापरवाही की। दोस्तों, ढलाई करने से पहले आपको जो बगल में जो दीवार है दोस्तों, उनको अच्छे तरीके से पानी से जो सो भिगो लेना चाहिए। अगर पानी से आप नहीं भिगाएंगे तो आपका जो कंक्रीट है, जो उसका पानी रहेगा दोस्तों, पूरा का पूरा ईंट सोख लेगा और आपके कंक्रीट में वो स्ट्रेंथ जो आनी चाहिए वो स्ट्रेंथ नहीं आ पाएगी। इसलिए ढलाई जहाँ भी होता है दोस्तों, पहले वहाँ पे देखेंगे कि उसको भिंगा दिया जाता है उस सरफेस को, या फिर ईंट है अगल बगल में तो उस ईंट को भिंगा दिया जाता है और उसके बाद ही दोस्तों ढलाई करवाए, ताकि आपका जो ढलाई कंक्रीट वाला जो पानी है दोस्तों वो कंक्रीट में ही रहे और आपका स्लरी बर्बाद ना हो, साथ ही साथ दोस्तों वो बिल्कुल डिहाइड्रेट के पोजीशन में ना आ पाए। अब बात कर लेते हैं एक चीज़ और, क्रैक्स आने के जो चांसेस रहते हैं वो क्यूरिंग की लापरवाही की वजह से होता है। दोस्तों कम से कम ढलाई हो या फिर जुराई हो, कम से कम सात दिन तक आपको दोस्तों उसमें लगातार पानी देते रहना चाहिए ताकि उसका जो है वो हाइड्रेशन का प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाए। उम्मीद करता हूँ जानकारी अच्छी लगी होगी। धन्यवाद दोस्तों।